तो फ्रेंड्स, आज की जो वैकेंसी निकाली गई है वो बहुत ही मज़ेदार वैकेंसी है, क्योंकि ये निकाला गया है national high speed rail corporation limited में और ये बिल्कुल फ्री है, आपको कोई पैसा यहाँ पे पेमेंट नहीं करना है। तो डिप्लोमा वाले और बीटेक वाले दोनों ही इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो आज के इस नोटिफिकेशन को पूरा एंड तक देखिएगा, क्योंकि यहाँ पे अगर आपको जॉब मिल गया तो आपकी लाइफ बन सकती है और ये एक परमानेंट जॉब बन सकता है आपके लिए। कुछ क्राइटेरिया है, उसको आपको देखना पड़ेगा। तो सबसे पहले आपको आना है गूगल पे। गूगल पे आप सर्च कीजिएगा NHSRCL। जैसे ही आप इस पे सर्च करोगे सबसे ऊपर आ जाता है यहाँ पे national high speed rail corporation limited का Official Website. इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे आपके सामने ये Official Website खुल जाता है। यहाँ पे खुलने के बाद आपको यहाँ पे करियर ऑप्शन में आना है और यहाँ पे आके करियर के नीचे आपको देखिए करंट ओपनिंग का ऑप्शन दिखता है, इस पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पे क्लिक करोगे आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना, यहाँ पे आपको दिखेगा NHSRCL vacancy notice 15/2020। तो सीनियर एग्जीक्यूटिव सिविल के लिए यहाँ पे आपको ये वाले पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना होगा। नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे 53 है। तो पूरा डिटेल में इसको पढ़ेंगे। डिटेल में आप कैसे पढ़ोगे, यहाँ पे देखिए व्यू डिटेल्स लिखा हुआ है। व्यू डिटेल्स में जैसे आप क्लिक करते हो यहाँ पे आपको देखिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन लिंक, आपको कैसे रजिस्टर करना है, फॉर्म कैसे फिलअप करना है, उसके लिए आपको इस लिंक पे क्लिक करना है। और आपको Official Notification पढ़ना है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपके सामने Official Notification खुल जाएगा। तो ये देखिए ये Official Notification खुल चुका है। अब मैं इसका एक एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपके लिए काम का है वो सारा आपको पढ़ के समझा दूंगा। उसके बाद मैंने क्या किया है, ये सारा चीज का डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है। इसी वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन है उसमें आपको Official Website का लिंक मिल जाएगा, साथ में आपको कहां से अप्लाई करना है वो डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड किया हुआ है और इस Official Notification का भी डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड किया हुआ है। आप एक बार जाकर खुद से भी पढ़ सकते हो उसको। तो चलिए मैं क्या करता हूं, आपको ये पूरा पढ़ के समझाता हूं एक एक पॉइंट, ताकि आपका कोई कंफ्यूजन यहाँ पे ना रहे। तो सबसे पहले ये वैकेंसी निकाली गई है national high speed rail corporation limited में। बेसिकली ये एक पीएसयू है और ये रेलवे मिनिस्ट्री के अंडर में आता है, ठीक है। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है ये ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, ये 12 दिसंबर से स्टार्ट हो चुका था, ठीक है। तो अभी भी इसके लिए बहुत ज्यादा टाइम है आपके पास, क्योंकि लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन जो है वो है आपका 1 जनवरी 2021। तो बहुत अच्छा मौका है आप लोगों के लिए यहाँ पे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। जैसे आप आगे बढ़ोगे यहाँ पे इन्होंने बताया है कि ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है फिलहाल, इनिशियली ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रहेगा 3 साल का, उसके बाद फिर इसको बढ़ाया जाएगा 2 साल का और उसके बाद फिर से इसको परमानेंट कर दिया जा सकता है। वो एक जगह लिखा हुआ है, कहाँ लिखा हुआ है मैं आपको अभी अभी बताऊंगा नीचे ले जाके, ठीक है। एज डिटेल्स की अगर बात करें तो जिनका एज 20 से के 35 साल तक है वो इसे आराम से अप्लाई कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। तो अब बात करते हैं यहाँ पे पोस्ट डिटेल्स की। तो आपका जो पोस्ट कोड रहेगा वो SEC रहेगा। नेम ऑफ पोस्ट है आपका सीनियर एग्जीक्यूटिव, ठीक है, सिविल में। आपका पे स्केल यहाँ पे बहुत अच्छा है, 40,000 से लेके 1,40,000 तक E1 scale के अंडर में रहेगा। और टोटल वैकेंसी मैंने बता दिया था आपको 53 नंबर यहाँ पे रहने वाले हैं, ठीक है।
तो आपका जो क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पे चाहिए डिप्लोमा या बीई या बीटेक, कोई भी तीनों में है तो आप इसको आराम से अप्लाई कर सकते हो। बट आपका दो साल का एक पोस्ट क्वालिफिकेशन होना चाहिए, किसमें होना चाहिए वो नीचे में मेंशन कर दिया गया है, मैं थोड़ी देर में आपको वो बताने वाला हूं। तो दो साल का आपके पास पोस्ट क्वालिफिकेशन है तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा ये। तो ये सिविल वालों के लिए हो गया। नीचे यहाँ पे एसएनटी है, उसके बाद यहाँ पे इलेक्ट्रिकल है, ये भी इलेक्ट्रिकल कम्युनिकेशन के लिए है। उसके बाद ठीक है, तो बाकी में मैं इंटरेस्टेड नहीं हूं क्योंकि मैं बेसिकली सिविल वालों के लिए वीडियो बनाता हूं, तो सिविल इंजीनियरिंग वालों के लिए बहुत अच्छा मौका यहाँ पे है। अब देखिए जो मैं आप लोगों को बता रहा था कि ये पांच साल के बाद फुल टाइम हो जाएगा, वो कैसे इन्होंने कहा है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है after completion of five years of contract the service may be considered for regularisation. ठीक है, तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है ये रेगुलर हो सकता है आप लोगों का, डिमांड के ऊपर डिपेंड करेगा उस वक्त। अब बात करते हैं जॉब प्रोफाइल के बारे में। तो अगर आपका इन सब कामों में अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप इसको आराम से अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहले तो ब्रिज टाइप का हो गया, ठीक है, कॉन्क्रीट पायर्स, स्टील कॉलम्स, मतलब ब्रिज कंस्ट्रक्शन में आपका जो एक्सपीरियंस है वो होना चाहिए। स्टील ब्रिज कंस्ट्रक्शन हो गया उसमें होना चाहिए, टनलिंग हो गया, ब्रिज कंस्ट्रक्शन हो गया, dealing with various quantity measures related to concrete technologies and steel fabrication हो गया, Surveying का हो गया, जियो टेक्निकल, यार छोड़ा ही क्या है, सभी तो डाल दिया है, लैंड एक्वाइजिशन हो गया, और भी यहाँ पे सीनियर मैनेजमेंट। तो मुझे नहीं लगता कि एक ही बंदे में ये सारा डिटेल्स होना चाहिए, सारा जॉब प्रोफाइल का ये पार्ट होना चाहिए। अलग अलग भी होगा तो अब मैं बता नहीं सकता क्योंकि यहाँ पे क्लियर तो नहीं लिखा है। अगर सारा लिखा है तो हो सकता है ये सारा ही मांग रहा हो, लेकिन अगर आपके पास किसी एक में भी या बिल्डिंग हो गया या ब्रिज ही हो गया या स्टील ब्रिज कंस्ट्रक्शन हो गया या जियो टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन में हो गया, किसी में भी आपका दो साल का एक्सपीरियंस अगर है ना, तो मैं तो बोलूंगा कि फ्री का है, आप लोग इस फॉर्म को जरूर भर देना, ठीक है, छोड़ना मत। लैंड एक्वाइजिशन हो गया, रिहेबिलेशन हो गया, रिसेटलमेंट ऑफ प्रोजेक्ट हो गया, किसी में भी कोई भी दो साल का एक्सपीरियंस है तो आराम से इसको भर दो। टनलिंग हो गया, जैसे टीबीएम होती है ना, टनल बोरिंग मशीन, उसमें अगर आपका कोई भी एक्सपीरियंस है तो डाल दो। तो ये सब हो गए सिविल के लिए। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने के बाद अगर आप देखोगे कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, तो यहाँ पे सबसे पहले आपका सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है, उसके बाद पीआई पर्सनल इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। ये तीनों पार्ट आप क्लियर कर लेते हो तो आपका जॉब यहाँ पे पक्का हो जाएगा। तो सीबीटी एग्जाम का जो रिजल्ट है या कुछ भी डिक्लेयरमेंट रहेगा वो सब कहाँ पे मिलेगा, उनके वेबसाइट पे। Official Website जो है www.nhsrcl.in पे, यहाँ पे आपको सारा डिटेल्स मिलता रहेगा, आपको रेगुलर यहाँ पे विजिट करते रहना है, ठीक है। मेडिकल टेस्ट में एक यहाँ पे इन्होंने लिख दिया है कि लेसिक सर्जरी जो है वो नहीं होना चाहिए, मतलब आपका आई का पावर ज्यादा है मान लीजिए, ठीक है, आप चश्मा पहनते थे, फिर आप लेसिक सर्जरी करवा कर ठीक करवा लिए खुद को, ठीक है, तो ये नहीं चलने वाला है, ये अलाउ यहाँ पे नहीं है। तो वो लोग यहाँ पे मेडिकल में जाके खुद ही छट जाओगे। तो अगर आपका ऐसा है तो आप मत इसको अप्लाई कीजिएगा।
तो ये हो गई नॉर्मल बेसिक बात। अब बॉन्ड की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे श्योरिटी बॉन्ड है आपका 3 लाख का बॉन्ड प्लस जीएसटी के साथ प्लस ट्रेनिंग कॉस्ट जो आपका ऊपर वहां पे खर्च होने वाला है वो सारा लेके आपको एक बॉन्ड साइन करना पड़ेगा कि आपको मिनिमम 2 साल तो वहां पे देना ही पड़ेगा, 2 साल आपको सर्व करना ही पड़ेगा, वरना आपको ये 3 lakh plus GST plus cost of training ये सारा हर्जाना आपको भुगतना पड़ेगा। और आपको जो नोटिस देना होगा छोड़ने का वो 90 दिन पहले वहां पे देना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर यहाँ पे लग जाता है तो आप क्यों छोड़ोगे, जाहिर सी बात है, इतना अच्छा मौका कौन गंवाने जाएगा। पे बहुत अच्छा है, मैंने बता दिया है, और गवर्नमेंट नॉर्म्स के हिसाब से जो भी H R A D A सब मिलना है वो सब तो आपको मिलेगा ही यहाँ पे। तो हाउ टू अप्लाई मैंने सारा ही आपको बता दिया कि Official Website पे जाना है और कहाँ से आपको अप्लाई करना होगा। वैसे सारा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में जाओ, आपको कहाँ से अप्लाई करना है या Official Notification कहाँ पे आपको फिर से वापस से पढ़ने को मिलेगा, वो सारा लिंक मैंने डायरेक्ट प्रोवाइड किया हुआ है, आप जाके बस उसको एक बार देख लीजिए। और मैं तो बोलूंगा जाके इस Official Notification को और एक बार डिटेल में आप पढ़ लीजिएगा, ताकि आपका और भी कोई यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना वो भी आप कवर कर सको। तो ये बहुत अच्छा मौका है national high speed rail corporation limited में जॉब पाने का, क्योंकि सबको इस जगह पे नहीं मिलता है। यहाँ पे अगर जॉब लग जाएगी तो लाइफ बन जाएगा आप लोगों का। तो आज के वीडियो में इतना ही है, नेक्स्ट वीडियो में फिर कुछ लेके आऊंगा आप लोगों के लिए। तब तक के लिए बाय, टाटा, जय हिंद।